हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का RVedutube classes में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए coordinate geometry का चैप्टर लेकर के आया हूं। इसमें हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे coordinate geometry का। तो देखेंगे इसमें coordinate geometry होता क्या, हमें इसमें क्या फाइंड करना होगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि ये जो coordinate geometry है चैप्टर नंबर 7 है, class10 के मैथ के स्टूडेंट के लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर। तो ये जो coordinate geometry होता है इसमें हमें ये जानना होगा कि कोई भी पॉइंट है वो कोऑर्डिनेट पे कहां पे लाई करता है। इस प्रकार से कुछ हमारा प्लेन बनता है, इधर हमारा होता है एक्स एक्सिस और इधर हमारा होता है वाई एक्सिस, और इस एक्सिस के बीच में कहीं पर कोई पॉइंट होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई पॉइंट P है, ठीक है, तो इसका कोई कोऑर्डिनेट होगा, जैसे कि यहाँ पर x का y के फॉर्म में कोई कोऑर्डिनेट होगा, तो इस पॉइंट का वो कोऑर्डिनेट कितना है, या फिर ये जो पॉइंट है इसकी ओरिजिन से दूरी कितनी है, इसी के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखते हैं, फिर शुरू करते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले जो हमारे बात आता है वो आता है कि भाई लाइन कैसे बनेगी। ठीक है, यहाँ पर जो हमारा लाइन क्या होगा, स्ट्रेट लाइन क्या होगा, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसको शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि इस पूरे इंट्रोडक्शन में हम कितने पॉइंट पढ़ेंगे। तो पहला पॉइंट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे स्ट्रेट लाइन। दूसरा पॉइंट जो इसमें हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं कोऑर्डिनेट्स। तीसरा पॉइंट जिसमें पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं साइन रूल। और फोर्थ पॉइंट जो इसमें पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं क्वाड्रेंट। और फिफ्थ पॉइंट में हम इसमें पढ़ने वाले हैं डिस्टेंस फार्मूला। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम इतने पॉइंट को जो है इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि स्ट्रेट लाइन क्या होती है। फर्स्ट पॉइंट शुरू करते हैं स्ट्रेट लाइन, या फिर इसको हम कहते हैं रेक्टेंगुलर एक्सिस। तो देखिए रेक्टेंगुलर एक्सिस में हमारी दो बातें हैं। लेट कर लेते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ पर एक पॉइंट है हमारा x dash O x, y dash O y। ठीक है, ये दोनों हमारे क्या बनेंगे, लाइन बनेंगे। तो let x dash O x and y dash O y are two line, two straight line और intersect each other intersect each other at point O। ये जो पॉइंट O है इसको हम ओरिजिन बोलेंगे, ठीक है। तो हमने यहां पर माना कि जो x dash O x है, जो y dash O y है, ये दो अलग अलग लाइन है जो एक दूसरे को ओरिजिन पॉइंट पर मीट कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। तो ये जो लाइन होगी वो स्ट्रेट लाइन होगी और फिर उनको कहा जाएगा x dash O x को कहा जाएगा x axis और एक्सिस ऑफ x। क्या कहा जाएगा? एक्स एक्सिस कहा जाएगा या फिर एक्सिस ऑफ एक्स कहा जाएगा। इसी प्रकार से जो हमारी दूसरी लाइन सेगमेंट होगी y dash O y, इसको कहा जाएगा वाई एक्सिस या फिर और एक्सिस ऑफ वाई। इतनी बात आपको यहां से समझ में आती है। y dash O y को कहा जाएगा वाई एक्सिस या फिर एक्सिस ऑफ वाई। तो यहां पर ये वाली जो लाइन होती है इसको हम वाई एक्सिस बोलेंगे, ठीक है, और ये वाली जो लाइन होगी इसको हम एक्स एक्सिस बोलेंगे, ठीक है। तो यहां से इतनी बात समझ में आ गई, ये जो वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस एक दूसरे को जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं उसको बोला जाता है ओरिजिन, ठीक है। तो इतना बात आप नोट कर लीजिए, फिर बढ़ते हैं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ। तो फ्रेंड अब बढ़ते हैं अपने कोऑर्डिनेट की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा दूसरा पॉइंट था ये था कोऑर्डिनेट। देखिए फ्रेंड जो कोऑर्डिनेट होता है इसमें हम दो पॉइंट्स की बात करते हैं। पहला पॉइंट होता है हमारा एब्सिसा और जो दूसरा पॉइंट होता है वो होता है हमारा ऑर्डिनेट। ऑर्डिनेट को हम कोऑर्डिनेट भी कह सकते हैं। तो यहां पर जो एब्सिसा होता है उसको हम डिनोट करते हैं एक्स से, तो ये जो एक्स एक्सिस होता है इसको हम कहते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, इसको हम डिनोट करते हैं एक्स से। इसी प्रकार से जो ऑर्डिनेट होता है उसे हम डिनोट करते हैं वाई से और इसको कहा जाता है वाई कोऑर्डिनेट। इतना आपको समझ में आ गया कि जो एब्सिसा होगा वो एक्स होगा और उसे हम एक्स कोऑर्डिनेट कहेंगे, जो ऑर्डिनेट होगा वो ऑफ वाई होगा उसे हम वाई कोऑर्डिनेट कहेंगे। अब ये होता क्या है, देखिए मान लीजिए कि यहां पर ऐसे आपके पास कोई डिस्टेंस होती है आपके ग्राफ में, तो कोई भी पॉइंट है, मान लीजिए यहां पर कोई भी पॉइंट P है, तो जब हम इसका ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे तो हम देखेंगे कि ये जो y axis है ये वाली, यहां से ये कितनी दूरी पर है। तो हम ऐसे देखेंगे 1 2 3, तो यहां पर ये मान लीजिए 3 है मेरे मानने के अकॉर्डिंग, लेकिन क्वेश्चन में आपकी वैल्यू अलग अलग होती है। तो मान लीजिए कि ये कितनी दूरी पर है, ये x दूरी पर है। ये जो पॉइंट P है वो x axis पर y axis से x दूरी पर है, तो इसे हम बोलेंगे x coordinate. इसी प्रकार से जो हमारा पॉइंट P है इसकी ये वाली जो डिस्टेंस है x axis से ये है y, तो ये जो लेंथ है x की और ये y है लेंथ, तो यहां पर ये पॉइंट के क्या होते हैं, P point के कोऑर्डिनेट होते हैं। तो यहां पर इस पॉइंट को हम मान लेते हैं ये पॉइंट M है, ठीक है, और ये पॉइंट P है और ये हमारा ओरिजिन है। तो यहाँ पर दो प्रकार की हमारी डिस्टेंस बनेगी, एक इधर बनेगी हमारी OM, इधर बनेगी हमारी OM और इधर बनेगी हमारी PM, ठीक है। तो ये जो OM है हमारी, इसको कहा जाएगा एब्सिसा, और ये जो हमारी लेंथ PM है इसको कहा जाएगा ऑर्डिनेट। ऑर्डिनेट एक लेंथ होती है स्टूडेंट, ठीक है, मतलब इसकी या तो y axis से दूरी होगी या तो x axis से कोई दूरी होगी, ठीक है। तो यहां पर हमारा हो गया OM एब्सिसा और PM हो गया ऑर्डिनेट। अब यहां पर बात आती है कि हमारे जो कोऑर्डिनेट होंगे किसी भी पॉइंट के वो क्या होंगे। तो यहां पर जैसे हमने P point को माना है तो P point में हमारे कोऑर्डिनेट होंगे x, y, यानी कि x का भी कोऑर्डिनेट होगा और y का भी कोऑर्डिनेट होगा। तो जब किसी भी नंबर को, किसी भी पॉइंट को हम इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर पाते हैं जहां पर एब्सिसा का भी पॉइंट होता है, एब्सिसा का भी डिस्टेंस होता है और ऑर्डिनेट का भी डिस्टेंस होता है एक साथ, उसे हम कहते हैं कोऑर्डिनेट, ठीक है। ऐसा अरेंजमेंट जहां पर एब्सिसा भी हो और ऑर्डिनेट भी हो तो उसको कहा जाता है कोऑर्डिनेट, यानी P point का जो कोऑर्डिनेट बनेगा वो x, y बनेगा, इसी को हम कोऑर्डिनेट कहते हैं, ठीक है। कोऑर्डिनेट में x coordinate भी होता है और y coordinate भी होता है, एक साथ उनको रिप्रेजेंट करते हैं, टुगेदर उनको रिप्रेजेंट करते हैं, तब इसे कहा जाता है कोऑर्डिनेट। तो अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे पॉइंट की तरफ। तीसरे पॉइंट में हमारा था रूल ऑफ साइन, ठीक है। तीसरा पॉइंट हमारा क्या था, रूल ऑफ साइन। तो इस पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे कि भाई साइन क्या होता है, साइन या तो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। ये हमारा कोई कोऑर्डिनेट है और किसी भी कोऑर्डिनेट में इसको बोलते हैं टॉप या फिर एबव, और इसको बोलते हैं बिलो या फिर बॉटम, और ये हमारा होता है ओरिजिन ओ। इधर हम बोलते हैं राइट और इधर हम बोलते हैं लेफ्ट, ठीक है। तो इधर हमारी एक्स एक्सिस होगी और इधर हमारी वाई एक्सिस होगी, ठीक है। तो यहां पर होता क्या है कि हम जो राइट साइड होता है उसका पॉजिटिव साइन लेते हैं और जो लेफ्ट साइड होता है उसका नेगेटिव साइन लेते हैं। इसी प्रकार से जो टॉप साइड होता है उसका हम पॉजिटिव साइन लेते हैं, मतलब अगर हम इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो ये पॉजिटिव होगा, इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो ये पॉजिटिव होगा, लेकिन अगर इस डायरेक्शन में जा रहे हैं और इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो ये नेगेटिव होगा, मतलब बॉटम और लेफ्ट हम नेगेटिव साइन लेंगे, टॉप एंड राइट हम पॉजिटिव साइन के साथ लेंगे। तो देख लेते हैं यहाँ पर फर्स्ट, The length of x axis towards right side is taken positive, मतलब कि plus sign, and towards left side is taken as negative sign. Okay, इसी प्रकार से जब हम y axis का साइन लेंगे, the length towards top of x axis, sorry of y axis is positive, यानी कि plus sign, and towards bottom is taken negative sign, means minus sign. Okay, तो यहां पर हमने साइन कन्वेंशन में डिसाइड कर लिया कि जो टॉप है उधर पॉजिटिव लेंगे, जो बॉटम है उधर नेगेटिव लेंगे, और जो राइट है उधर पॉजिटिव लेंगे, जो लेफ्ट है उधर नेगेटिव लेंगे। तो इतना राइट कर लीजिए, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ।
स्टूडेंट यहाँ पर जो फोर्थ पॉइंट है हमारा वो है हमारा क्वाड्रेंट। इस पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे कि भाई क्वाड्रेंट क्या होता है। तो मान लीजिए कोई एक बहुत बड़ा प्लेन है या छोटा है, प्लेन है बस, ठीक है, क्या है, प्लेन है। उसको अगर हम किसी 4 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, कितने पार्ट में, 4 इक्वल पार्ट में, तो ये कहलाता है हमारा क्वाड्रेंट। कितने क्वाड्रेंट हुए, 4। ये कोई प्लेन था, हमने इसको 4 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो ये बन गया हमारे पास क्वाड्रेंट। और इस प्रकार से ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा, ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट होगा, ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट होगा और ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। स्टूडेंट इसे अच्छे से पढ़ लीजिए क्योंकि क्वाड्रेंट के बारे में आपको ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर में भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि इधर वाला जो साइन होता है एक्स एक्सिस का, वो हम पॉजिटिव लेते हैं क्योंकि ये राइट साइड में है, तो मतलब साइन कैसा लेंगे, पॉजिटिव। इधर वाला जो साइन लेंगे एक्स एक्सिस का वो लेंगे निगेटिव क्योंकि ये लेफ्ट साइड में है।
और इधर वाला जो साइन लेंगे ये लेंगे पॉजिटिव वाई, क्योंकि ये टॉप में है तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस। इधर लेंगे नेगेटिव साइन क्योंकि ये बॉटम में है तो नेगेटिव वाई एक्सिस, और ये हमारा हो गया ओरिजिन ओ। तो यहाँ पर अगर कोई पॉइंट P आता है तो उसके साइन क्या बनेंगे, ठीक है, तो उसके साइन बनेंगे x का पॉजिटिव। स्टूडेंट इसमें क्या होता है कि x axis की वैल्यू या x axis की लेंथ आपको पहले राइट करना पड़ता है, तो यहाँ पर बनेगा पॉजिटिव, फिर ये बनेगा y axis positive, यानी कि यहां पर फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों साइन क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से जो सेकंड क्वाड्रेंट होता है वहां पर यहाँ हमारा एक्स एक्सिस की वैल्यू आएगी माइनस, क्योंकि इधर क्या है माइनस है, और वाई एक्सिस की वैल्यू क्या आएगी, प्लस आएगी, यानी कि जो सेकंड क्वाड्रेंट होता है वहां पे पहले प्लस आता है फिर माइनस आता है। थर्ड क्वाड्रेंट में जब आते हैं हमारे पास तो जो हमारे साइन बनते हैं वो पहले नेगेटिव बनेगा फिर हमारा नेगेटिव बनेगा, यानी इधर क्या होगा हमारा नेगेटिव नेगेटिव साइन होगा। अब आप ध्यान से देखिए एक दूसरे के अपोजिट है ये दोनों, तो अगर इधर पॉजिटिव पॉजिटिव बन रहा है तो इधर नेगेटिव नेगेटिव बनेगा, ये दोनों के जो साइन होंगे वो सेम सेम होंगे, ठीक है। फोर्थ क्वाड्रेंट में जब आते हैं तो यहाँ पर हमारा बनेगा एक्स एक्सिस की वैल्यू पॉजिटिव है तो साइन पॉजिटिव बनेगा, वाई एक्सिस की वैल्यू नेगेटिव है तो साइन नेगेटिव बनेगा। इन दोनों में साइन क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ठीक है, साइन अपोजिट होते हैं और साइन सेम होते हैं। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट और थर्ड क्वाड्रेंट में साइन सेम सेम होंगे। फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लस प्लस, थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होगा, माइनस माइनस होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में माइनस प्लस होगा और फोर्थ क्वाड्रेंट में प्लस माइनस होगा। तो इस बात को आप ध्यान में रख लीजिए क्योंकि इसी पर हमारे क्या बनेंगे, क्वेश्चन बनेंगे। अब क्वाड्रेंट होता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा लिख देते हैं। The quadrant divides any plane into four equal part. तो ये क्वाड्रेंट वो होता है जो किसी भी प्लेन को चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, आगे बढ़ते हैं। तो दोस्त अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात है ना, डिस्टेंस फार्मूला। ये फिफ्थ नंबर पे है। तो हम किसकी बात करते हैं, डिस्टेंस फार्मूले की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे कोई क्वाड्रेंट है, ठीक है, जहां पर कोई पॉइंट P है और यहाँ पे कोई क्वाड्रेंट Q है जहां पर कोई पॉइंट ये x1, y1 होगा और इधर x2, y2, ठीक। तो अगर मैं इन लाइन को मिलाता हूं तो इस लाइन की डिस्टेंस क्या होगी, दूरी क्या होगी, इसी को हम यहाँ पर इस फार्मूले में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फिर यहाँ पर सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं, let two points of coordinate P x1, y1 and Q x2, y2 lies in the plane। तो ये कोई दो पॉइंट हैं P x1, y1 and Q x2, y2, ये सेम प्लेन पे लाई कर रहे हैं। तो डिस्टेंस क्या होगी, <clears throat> then distance, तो यहां पर डिस्टेंस जो होगा PQ, इसके लिए फार्मूला बनेगा under root x2 square, sorry x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि PQ is equal to x1 minus x2 whole square plus y1 minus y2 whole square. Student यहां पर आप चाहे ये फार्मूला अप्लाई करो चाहे ये फार्मूला अप्लाई करो, आपका आंसर सेम आने वाला है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं होने वाला है, तो आपको ज्यादा भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये ऐसा क्यों होता है, देखिए मैं बताता हूं। अगर आप -1 ले लीजिए और इसके पावर 2 कर दीजिए तो इसका आंसर आएगा +1। इसी प्रकार से आप 1 ले लीजिए और इसका होल स्क्वायर कर लीजिए तो भी इसका आंसर आएगा +1। तो यहाँ पर आप दोनों ही केस में अगर आप पावर में स्क्वायर करते हो या फिर जो पावर होगी वो इवन होगी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, साइन पॉजिटिव का आ जाएगा। क्योंकि आपने पढ़ रखा है एक एक्सपोनेंट में आइडेंटिटी कि अगर minus a raise to the power 2 है तो आंसर कितना आएगा भाई, ए स्क्वायर, या फिर a raise to the power 2 है तो आंसर कितना आएगा, ए स्क्वायर। तो एक ही बात है यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर चाहे आप ये फार्मूला यूज करो चाहे ये फार्मूला यूज करो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब हम यहाँ पर एक स्पेशल केस के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर मैं फर्स्ट केस की बात करूं और यहाँ पर कोई कोऑर्डिनेट है, ठीक है, ये जो कोऑर्डिनेट है वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में है। तो यहाँ पर केस ये है कि जो हमारा लाइन है, जो हमारा डिस्टेंस है, वो ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है किसी पॉइंट पी तक। कहां तक? किसी पॉइंट पी तक। ये जो हमारा लाइन है वो ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है किसी पॉइंट पी तक। अब इसमें केस ये है कि अगर हमारा ये ओ है, ओरिजिन है, ठीक है, तो आपको पता है ओरिजिन के जो कोऑर्डिनेट बनते हैं वो 0, 0 बनते हैं। अगर कोई भी पॉइंट इस पर है, इस पॉइंट पर है, इस बिंदु पर है, तो उसके जो कोऑर्डिनेट होंगे वो 0, 0 होंगे। P का जो कोऑर्डिनेट होगा वो मान लेते हैं कि x, y होगा। कितना होगा? x, y होगा। तो मतलब यहां पर कोई भी लाइन अगर ओरिजिन से स्टार्ट हो रही है किसी पॉइंट तक तो उसमें क्या होगा, let a line segment Originate from origin O, then, तो यहां पर क्या होगा फिर जो डिस्टेंस फार्मूला बनेगा, तो स्टूडेंट देखिए यहां पर अगर डिस्टेंस फार्मूला बनेगा, मैं यहां पर फार्मूला लगा के बता देता हूं, तो जो हमारा OP बनेगा वो बनेगा x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे अगर हम वैल्यू रखेंगे तो x1 की वैल्यू हमारे पास आएगी x, और एक हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो x minus 0 का whole square plus y minus 0 का होल स्क्वायर। अब आप अगर x में से माइनस 0 करेंगे तो आपके पास बचेगा x, x का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा क्या, x का whole square plus y minus 0 करेंगे तो बचेगा y, y का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा y square. और इस प्रकार से हमारा फार्मूला क्या बनेगा, OP बनेगा, OP is equal to under root x square plus y square. तो ये हमारा वो फार्मूला होता है जब कोई भी लाइन कहां से स्टार्ट होती है, ओरिजिन से स्टार्ट होती है, ठीक है। तो अपन को नोट डाउन कर लें। तो इस वीडियो में आज इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में क्वेश्चंस को लेकर के, तब तक के लिए thank you class.